Salman Khan की अगली नई फिल्मों की लिस्ट आ गई। 2024 और 2025 में कौन सी फिल्में release करेंगे salman khan, इस वीडियो में आपको बताएंगे भाई की फिल्मों की डिटेल। salman Khan 2024 में जिस मूवी को पर्दे पर लेकर आएंगे उसका नाम है किक 2। ये फिल्म पिछले कई सालों से salman khan की लिस्ट में है, मगर अब फाइनल हो गया है कि salman khan kick 2 के साथ 2024 की ईद पर एंट्री करेंगे। सलमान ने 2024 की ईद अभी से बुक कर ली है और इसके लिए तैयारियां जोरों शोरों पर हैं। किक 2 में salman khan के साथ जैकलिन फर्नांडिस हैं, जिन्हें कई सालों से सलमान के साथ स्क्रीन शेयर करने का इंतजार है। रिपोर्ट्स के मुताबिक किक 2 की स्क्रिप्ट में कई बार हुए बदलाव के बाद सलमान ने उसे हरी झंडी दे दी और इसी के बाद 2024 की ईद की डेट लॉक कर दी गई। 2024 में salman khan अपनी जिस दूसरी फिल्म को release करेंगे तो फैमिली बेस्ड रोमांटिक है। ये मूवी 2024 की Diwali पर फैंस के लिए खास तोहफा लेकर आएगी। सलमान ने प्रेम रतन धन पायो के बाद Sooraj Barjatya के साथ इस मूवी के लिए केमिस्ट्री बनाई है। इस फिल्म का नाम Prem Ki Shaadi हो सकता है या फिर प्रेम इज बैक भी रखा जा सकता है। एक करीबी का इस मूवी को लेकर कहना है, salman Khan और Sooraj Barjatya इन दिनों Prem Ki Shaadi को लेकर बातें कर रहे हैं। फिल्म की कहानी लगभग पूरी हो चुकी है। सूरज इस कहानी पर लंबे वक्त से काम कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि salman Khan के साथ इस फिल्म में जो हीरोइन है वो उनकी पत्नी होगी और कमाल का फैमिली ड्रामा देखने को मिलेगा। साल 2025 में salman Khan दबंग सीरीज की मूवी के साथ आने को बेकरार हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक इसके लिए सलमान ने 2025 की ईद की डेट पहले से ही फाइनल कर रखी है। salman Khan चाहते हैं कि दबंग 4 को अब और ज्यादा न लटकाया जाए, इसलिए दबंग के मेकर्स को बात बता दी गई है। दबंग 4 की हीरोइन सोनाक्षी सिन्हा पहले से तय हैं, लिहाजा स्टार कास्ट को लेकर ज्यादा माथापच्ची नहीं हुई। स्क्रिप्ट भी अरबाज खान काफी पहले ही salman Khan को सुना चुके हैं, जिसमें थोड़े बहुत चेंजेस किए गए। 2025 की Christmas के लिए भी सलमान ने बुकिंग कर ली है। फैंस को बैक टू बैक खुश करने के लिए salman Khan ने टाइगर वर्सेस पठान फिल्म पर हामी भर दी है। रिपोर्ट्स के मुताबिक 2024 के सेकंड हाफ में इस फिल्म की शूटिंग शुरू हो जाएगी। salman Khan के साथ इसमें शाहरुख खान भी होंगे। ये लगातार तीसरा साल होगा जब एक साल में salman Khan दो मूवी देंगे। दोस्तों, salman Khan की फिल्मों की डेट लाइन पर आपकी क्या राय है और क्या एक साल में salman Khan को अब दो फिल्में किसी भी हाल में release करनी चाहिए? कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं।
The legendary Salman Khan. Uh, when we went to invite him for the function, that was the first time I was meeting him.